दोस्तों, प्याज एक ऐसा चीज़ होता है जो हर सब्जी में लगभग डलता ही डलता है। ये हमारे सब्जी का टेस्ट को बढ़ा देता है, ग्रेवी को बनाता है, ग्रेवी को टेस्टी बनाता है और ठीक करता है। लेकिन जब प्याज को काटने की बात आती है वहाँ पर हमारा हेडक बढ़ जाता है, क्योंकि जब हम प्याज काटते हैं तो ये हमें रुला देता है, आंखों में दर्द होने लगता है, जलन होने लगता है, आंसू निकलने लगते हैं। लेकिन हम लेडीज़ों को रोज़ ही लगभग प्याज किचन में काटना ही पड़ता है। तो इस video में मैं आपको दो ऐसा तरीका बताऊंगी। इन दो तरीकों से अगर आप प्याज काटेंगे ना दोस्तों, आपके आंखों में ज़रा भी नहीं लगेगा, आपके आंख में जलन नहीं होगी, आंसू नहीं निकलेंगे। जब हम प्याज काटते हैं तो उसमें से एक सिंथेस नामक एंजाइम रिलीज होता है। यह एंजाइम हवा के जरिए हमारे आंखों तक चला जाता है, जिससे आंखों में जलन होने लगता है और आंखों में आंसू आने लगते हैं। पहला जो तरीका है उसके लिए आपको क्या करना है, एक बर्तन में पानी ले लेना है और जितने भी प्याज को आपको कट करना है उस प्याज को इस पानी में 15 से 20 मिनट के लिए भिगो कर रख देना है। इस तरीके से अगर आप प्याज को काटते हैं दोस्तों तो आपको तीन फायदा होगा। पहला तो ये कि आपके आंखों में जलन नहीं होगा, आंसू नहीं आएंगे। आप एक साथ 5 किलो भी प्याज इस तरीके से काट सकते हैं और आपको पता भी नहीं चलेगा। और दूसरा फ़ायदा आपको ये होगा कि इस प्याज को आप कहीं भी काट सकते हैं। इसे आप पंखे के नीचे भी काट सकते हैं, कूलर के पास भी काट सकते हैं। ऐसा नहीं है कि गर्मी में आपको किचन में ही काटना है, क्योंकि जब हम प्याज को काटते हैं दोस्तों तो इसका जो छिलका होता है पूरे घर में फैलने लगता है, तो हम किचन में ही काटते हैं ताकि इसका छिलका फैले नहीं। तो इस तरीके से जब आप भिगो कर प्याज को काटेंगे तो आप पंखे के नीचे भी काटेंगे तो भी इसका छिलका फैलेगा नहीं, एक जगह ही रहेगा। और तीसरा फ़ायदा आपको ये होने वाला है कि इसका छिलका बहुत आसानी से निकल जाएगा और आपका जो प्याज है थोड़ा सा भी वेस्ट नहीं होगा, इसका एकदम पतला छिलका निकलेगा आसानी से। तो जब 15 से 20 मिनट हो जाएगा तो आपको एक और बर्तन में साफ पानी लाना है। अब इस प्याज के छिलकों को आपको हटा देना है और प्याज को आप दो पार्ट में कट कर लें या चार पार्ट में कट करके इस पानी में आपको भिगो कर फिर से 10 से 15 मिनट के लिए रख देना है। ये देखिए यहाँ पर प्याज का छिलका एकदम सॉफ्ट हो गया है और आसानी से हाथ से ही इसे आप हटा सकते हैं, बिना नाइफ के सहायता से ही आप प्याज के छिलके को हटा सकते हैं और एकदम पतला छिलका निकलेगा, आपका प्याज भी वेस्ट नहीं होगा। तो इस तरीके से आपको प्याज का छिलका हटा करके इस पानी में डाल देना है। जब हम नॉर्मली सूखा प्याज का छिलका हटाते हैं इस तरीके से नाइफ़ की सहायता से, तो क्या होता है कुछ प्याज के पार्ट आ जाते हैं इस तरीके से जो वेस्ट हो जाता है। अगर छिलका आसानी से नहीं हटता है तो हम क्या करते हैं, प्याज का एक लेयर को ही हटा देते हैं जो बिल्कुल ही पूरा का पूरा वेस्ट चला जाता है। तो आप इस तरीके से प्याज को छील सकते हैं, आपका प्याज का छिलका आसानी से निकल जाएगा और वेस्ट भी नहीं होगा।
ये देखिए, इस तरीके से जब आप छीलेंगे तो आपका छिलका पूरा के पूरा एक ही साथ निकल जाएगा। ये देखिए, इस तरीके से पूरा एक ही बार में सारा के सारा निकल जाएगा। जब पानी में हम प्याज को कट करके डाल देते हैं तो वेपर फॉर्मेशन बाधित हो जाता है। पानी में प्याज को डालने से पानी प्याज में मौजूद एसिडिक एंजाइम को रिलीज होने से रोकता है, जिसके वजह से आंखों में आंसू नहीं आते हैं, आंखों में जलन नहीं होते हैं। तो इस तरीके से आपको प्याज को दो से चार भाग कट करके 10 से 15 मिनट के लिए रख देना है। उसके बाद में आप जिस शेप में भी आपको प्याज काटना है आप काट सकते हैं। इस तरीके से आप पाँच किलो भी प्याज काटेंगे ना दोस्तों, आपको थोड़ा सा भी आंखों में आंसू नहीं आएगा, एक बूंद भी नहीं आएगा और ना ही आंखों में जलन होगा। तो इस ट्रिक को एक बार आप अपनाइएगा ज़रूर। अब दूसरा जो ट्रिक है, दूसरा जो तरीका है वो मैं आपको बता देती हूँ। दूसरे तरीका में आपको क्या करना है, एक पॉलीथीन लेना है। जो किराने दुकान से हम सामान लाते हैं, जो पॉलीथीन मिलता है, उसी पॉलीथीन में आपको जितने भी प्याज को कट करना है उतना प्याज को डाल के बांध लीजिए इस तरीके से। अब इस पॉलीथीन को आपको फ्रीजर में 10 से 15 मिनट के लिए रख देना है। पॉलीथीन में बांधने से आपको ये होगा कि आपके फ्रिज में प्याज का स्मेल नहीं आएगा। तो इस तरीके से आप प्याज को 15 मिनट के लिए रख दीजिए। 15 मिनट के बाद आप इसे जिस भी शेप में आपको कटना है आप कट कर सकते हैं। आपके आंखों में ज़रा से भी जलन नहीं होगा, आंसू नहीं निकलेंगे। तो दोस्तों इस ट्रिक को एक बार अपनाइएगा ज़रूर। और जानकारी अच्छी लगी तो एक लाइक कर दीजिएगा, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। दोस्तों चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी नहीं जाइएगा, क्योंकि इस चैनल पर आपको हमेशा ही इसी तरीके के जो हमारे रोज़मर्रा की ज़िंदगी में छोटी-छोटी मुश्किलें होती हैं, समस्याएं होती हैं, उसका सल्यूशन मिलेगा इस चैनल पर। और जो भी मैं अपने चैनल पर आप लोगों को जानकारी देती हूँ आजमाया हुआ होता है। तो हेल्थ टिप्स के लिए, ब्यूटी टिप्स के लिए, kitchen tips के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। बेल आइकन को क्लिक करके उसे ऑल पे सेट कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं इसी तरीके की हेल्पफुल वीडियो अपने चैनल पर डालूँ नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ नई video में, तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद।